नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Pathsala Tech में, ओनली टेक नो फेक। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि Railway ने मैनुअली पास सर्विस बंद कर दिया है। अब Railway ने जो है epass सर्विस की शुरुआत की है, जिस, जिसके जरिए आप कभी भी अपने ही Android mobile से घर बैठे आप अपना जो है online ticket book कर सकते हैं। आपको जो है रिजर्वेशन काउंटर जाने की ज़रूरत नहीं है। जी हाँ दोस्तों, यह सर्विस बहुत ही कमाल का है। तो आज के विडिओ में मैं आप सभी को यही बताऊंगा कि Railway epass के जरिए online ticket book कैसे करते हैं। तो दोस्तों, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और वीडियो के सारे नोटिफिकेशन देखने के लिए बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे सिलेक्ट कर दीजिएगा, क्योंकि मैं इसी तरह के वीडियो बनाता रहता हूं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
सिंपली अपने मोबाइल में IRCTC ऐप्स को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ आपको अपना एम पिन डालना है, बॉक्स में दिए गए कैप्चा को एंटर करना है और login पे क्लिक कर देना है। login पे क्लिक करने के बाद आपको सिंपली प्लान माई जर्नी में जाना है। यहाँ आपको फ्रॉम और टू का ऑप्शन दिख रहा होगा। सिंपली आपको जिस स्टेशन से जर्नी स्टार्ट करना है उस स्टेशन को फ्रॉम में एंटर कर लेंगे। जैसे मुझे मडगांव से जाना है तो मैं यहाँ मडगांव एंटर कर लूँगा। अब आपको जहाँ तक जाना है, जैसे मुझे लोकमान्य तिलक टर्मिनल तक जाना है तो मैं यहाँ टू में लोकमान्य तिलक टर्मिनल इंटर कर लूँगा। उसके बाद आपको जिस डेट में जाना है यहाँ पे डेट सिलेक्ट कर लेना है। अब आपको सिंपली Railway पास कंसेशन वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप Railway स्टाफ नहीं है तो आपको इसे स्किप करके सर्च ट्रेन पे क्लिक कर देना है। अब आपके सामने ट्रेनों का लिस्ट खुल चुका है। आप अपने टाइमिंग के अनुसार जिस ट्रेन में आपको सफ़र करना है उस ट्रेन के क्लास को सिलेक्ट कर लेना है। जैसे मुझे M A Q L T T festival express में सफ़र करना है तो मैं जो है सेकंड क्लास को सिलेक्ट कर लूँगा। दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि गवर्नमेंट के नए रूल के अनुसार जितने भी जो है फेस्टिवल एक्सप्रेस ट्रेनें हैं उसमें जो है Railway epass से स्लीपर क्लास या थर्ड एसी में टिकट नहीं दिया जा रहा है, इसलिए मैं सेकंड स्लीपर क्लास को सिलेक्ट कर लेता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद आपको पैसेंजर डिटेल पे क्लिक कर देना है। कंफर्मेशन को I agree कर लेना है। उसके बाद जो इन्फो आ रहा है उसे सिंपली ओके कर लेना है। ओके करने के बाद आपको यहाँ ऐड न्यू पे क्लिक कर देना है। आपको यहाँ सिंपली पैसेंजर का नाम डालना है, एज डालना है, जेंडर डालना है। उसके बाद यहाँ पे अपना पास नंबर डाल लेना है, Pass booking code एंटर कर लेना है। अगर आप नहीं जानते हैं Pass booking code कैसे Generate किया जाता है तो चलिए मैं आपको सिखाता हूँ Pass booking code कैसे Generate किया जाता है। Pass booking code Generate करने के लिए सिंपली आपको अपना HRMS account open कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको epass वाले सेक्शन में जाना है।
यहाँ पे इशू पास पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको अपना पास नंबर दिख रहा होगा, आपको इस पर सिंपली क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको जनरेट ओटीपी का ऑप्शन दिख रहा होगा, सिंपली उस पर क्लिक करना है। जैसे ही जनरेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे, आपका Pass booking code आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे सेंड कर दिया जाएगा। तो चलिए यहाँ पे Pass booking code इंटर करके ऐड पैसेंजर पे क्लिक कर देते हैं। अब आपको सिंपली यहाँ पे अपना एड्रेस इंटर करना है। एड्रेस इंटर करने के बाद रिव्यू जर्नी डिटेल पे क्लिक कर देना है। अब आपको सिंपली यहाँ पे बॉक्स में दिए कैप्चा को इंटर करके प्रोसीड टू पे पे क्लिक कर देना है और थोड़ी देर वेट करना है। आप देख सकते हैं हमारा ticket book हो चुका है। यहाँ पे हमारा पीएनआर नंबर दिया गया है। यहाँ पे हमारा टिकट स्टेटस कंफर्म बता रहा है। हमारा कोच नंबर डी वन है और सीट नंबर फोर्टी वन दिया गया है। आप यहाँ से भी अपना टिकट download कर सकते हैं या फिर आपके रजिस्टर ईमेल आईडी पे जो है आपको टिकट भेज दिया गया है, आप वहाँ से भी जो है अपना टिकट प्रिंट करा सकते हैं।
आशा करता हूं दोस्तों आप Railway e pass के जरिए online ticket book करना सीख गए होंगे। अगर आप Railway e pass के जरिए ticket book करना सीख गए हैं, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।